नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राकेश और आप देख रहे हैं go to online. तो जब हम कभी ट्रांजैक्शन करते हैं और ट्रांजैक्शन करते समय हमारा ट्रांजैक्शन फेल हो जाता है और हमारे अकाउंट से पैसा कट जाता है, तो हम टेंशन लेने लगते हैं कि हमारा पैसा कब तक रिफंड होगा और होगा भी कि नहीं होगा। लेकिन इससे ज़्यादा टेंशन वाली बात तब बनती है जब हमारा ट्रांजैक्शन successful हो जाता है लेकिन receiver को पैसा प्राप्त नहीं होता है, तो वो हमारे लिए ज़्यादा टेंशन की बात होती है क्योंकि उसमें झगड़े की संभावना बन जाती है। तो ऐसा मेरे साथ भी हुआ है, ट्रांजैक्शन successful हो गया है लेकिन receiver को पैसा प्राप्त नहीं हुआ है। मैंने उनको कहा है कि मेरा तो ट्रांजैक्शन successful हो गया है, आपके पास पैसा पहुंच गया होगा। उसने कहा है कि मेरे पास कोई पैसा नहीं आया है। तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है, तो इस video में यही क्लियर करने वाला हूँ। तो video शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो video के नीचे आपको लाल रंग सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको दबा करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें ताकि ऐसी जानकारी आपको भविष्य में मिलती रहें। तो देखिए, जब हम कभी किसी को मनी ट्रांसफ़र करते हैं और ट्रांसफ़र करते समय हमारा ट्रांजैक्शन फेल हो जाता है किसी भी सर्वर इश्यू के कारण और हमारा पैसा कट जाता है, तो हम श्योर हो जाते हैं कि हमारा तो ट्रांजैक्शन फेल हो गया है, तो पैसा पहुंचा ही नहीं होगा और हमारे अकाउंट से कट जाता है, तो वो पैसा चौदह वर्किंग डे में रिफ़ंड हो जाता है। तो उसमें झगड़े की संभावना नहीं बनती है क्योंकि हमें पता रहती है कि हमारा ट्रांजैक्शन फेल हो चुका है। लेकिन जब कभी हमारा ट्रांजैक्शन successful हो जाता है और receiver को पैसा प्राप्त नहीं होता है तो वहाँ पर झगड़े की संभावना बन जाती है, क्योंकि हमें यकीन होता है कि पैसा जो है successful ट्रांजैक्शन हो चुका है, हमारा जो ट्रांजैक्शन है successful हो चुका है और जो receiver है वो झूठ बोल रहा है कि हमारे पास पैसा नहीं आया है। तो देखिए, कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि जब हम किसी को मनी ट्रांसफ़र करते हैं तो हमारे यहाँ से ट्रांजैक्शन successful successful जो है हो जाता है, लेकिन receiver बैंक में कोई अपडेट होने के कारण या कोई बैंकिंग सिस्टम में अपडेट चल रहा है, चल रहा हो, तो उस condition में वो जो receiver बैंक है उस अमाउंट को receive नहीं कर पाता है, तो जो अमाउंट है वो बीच में ही अटक जाता है। तो ऐसी स्थिति में आपको पैनिक नहीं करना है, आपको वेट करना है। ऐसा जो रिफ़ंड है वो लास्ट सेवन वर्किंग डे में रिफ़ंड हो जाता है। जो अकाउंट से successful ट्रांजैक्शन हुआ था उसी में वो रिफ़ंड के रूप में वापस आ जाता है। तो अगर ऐसी स्थिति बन जाती है आपके साथ में कि कभी आप ट्रांजैक्शन कर रहे हैं और successful हो गया और receiver कह रहा है कि मेरे पास कोई अमाउंट नहीं आया है, तो आप समझ लीजिए कि जो है अमाउंट फंस चुका है। आ, लेकिन लोगों को यकीन नहीं होता है, वो कहते हैं कि हमारा तो successful हो चुका है, आप झूठ बोल रहे हो, तो ऐसा हो जाता है। और ऐसा अक्सर पेटीएम से होता है। मैंने आ, मेरे जो ट्रांजैक्शन दो बार मेरे साथ हुआ है वो पेटीएम के थ्रू हुआ है और, और भी मेरे पास कमेंट आए थे दो लोगों के, उनका भी पेटीएम के थ्रू हुआ था। तो पेटीएम के थ्रू ऐसा हो जाता है कि ट्रांजैक्शन successful हो गया लेकिन receiver को पैसा प्राप्त नहीं हुआ है, तो उस condition में आपको झगड़ना नहीं है। आप receiver हैं तो भी नहीं झगड़ना है, आप सेंडर हैं तो भी नहीं झगड़ना है, आपको वेट करना है। और फाइव वर्किंग डे में जो पैसा है जिस अकाउंट से successful ट्रांसफ़र हुआ था उसी अकाउंट में रिफ़ंड हो जाएगा।
तो वीडियो आपको अच्छा लगा हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि ऐसी जानकारी आपको भविष्य में मिलती रहे। फिर मिलता हूँ किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।